Hey my lovely viewers, how are you all doing? आशा है कि आप सब अच्छे होंगे। कुछ अगर अच्छे नहीं हो तो इस वीडियो को देखने के बाद अच्छे हो जाना। This is Jayada and welcome back to my channel RozJAzz Panti. तो बताइए दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, कैसे चल रहे हैं आप अपनी अपनी ज़िंदगी में? मुझे पता है बहुतों का आंसर होगा कि ठीक ठाक, कोई कहेंगे कि बेकार, कोई कहेंगे कि नहीं बहुत मस्त। तो हर किसी की ज़िंदगी अलग होती है, राइट? किसी की ज़िंदगी में खुशी है तो किसी की ज़िंदगी में दुख। कोई कहता है कि मेरे साथ ही क्यों, कोई कहता है कि मेरी लाइफ में ही ऐसा क्यों होता है। तो मुझे ये बताइए कि ज़िंदगी क्या है? What is life? Life is totally unpredictable, it is fully unexpected, unwanted series of events. आपने ऐसे वीडियोस तो कई बार देखे होंगे ना, एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी। हमारी एक्सपेक्टेशन तो बहुत कुछ होती है, बट रियलिटी उससे अलग, एकदम अलग। और मेरा मानना है कि होना भी चाहिए, क्योंकि अगर हम जो सोचेंगे वही होगा तो लाइफ में मज़ा क्या रह जाएगा, है ना? जो हम सोचते हैं अगर वही होगा तो उस चीज़ का होने की क्या ज़रूरत है, हम सोच के ही उसको खुश हो जाते हैं। पर ऐसा नहीं है, हर बार हम जो सोचते हैं वैसा कभी नहीं होता है। और इंसान इसी में अपनी लाइफ गुजार देता है कि पहले तो सोचता है कि नहीं ऐसा होगा मेरे साथ, और जब वो समय आता है तो वो ये सोचता है कि ऐसा क्यों नहीं हो रहा है, और जब वो समय बीत जाता है तो वो ये सोचने में मस्त रहता है कि भाई मेरे साथ ऐसा क्यों नहीं हुआ। तो हमारी लाइफ तो इसी में चली गई कि हमने जो सोचा वो हुआ क्यों नहीं, है ना? बेसिकली ऐसा कुछ होता नहीं है। एक्सपेक्टेशन जो हमारी होती है वो हमारे लिए ही होती है, रियलिटी उससे अलग होती है। तो हमें हमेशा ज़िंदगी में जैसे हैं, जो मिल रहा है उसी में बस खुश होके मुतमईन होना चाहिए कि नहीं हमने ये सोचा था, हुआ नहीं, कोई बात नहीं, जो हुआ है उसी के साथ हम खुश हैं। अब बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि उन्होंने कुछ सोचा और उसका उलट हो गया तो वो उसी गम में अपनी ज़िंदगी गुजार लेते हैं, उसी में उनका मतलब पूरी लाइफ गुजर जाती है कि मेरे साथ ऐसा हुआ क्यों।
Learn to heal yourself. दोस्तों, सीखो अपने आप को संभालना। आज इन्हीं बातों को समझाने के लिए मैं आपके साथ javed akhter जी की लिखी कुछ शब्द शेयर करती हूँ, जिससे आपको ज़िंदगी में मिली तकलीफ़ों और उसकी पीड़ा से कैसे उभरना है, कैसे आपको बस सब हालातों में डट कर खड़े रहना है, कि सीख मिलेगी। javed akhter जी लिखते हैं, Jab Jab dard का बादल छाया, Jab Jab dard का बादल छाया, जब गम का साया लहराया, जब आंसू पलकों तक आया, जब ये तन्हा दिल घबराया, हमने दिल को ये समझाया, हमने दिल को ये समझाया, दिल आखिर तू क्यों रोता है, दिल आखिर तू क्यों रोता है, दुनिया में यूं ही होता है। दिल आखिर तू क्यों रोता है, दुनिया में यूं ही होता है। ये जो गहरे सन्नाटे हैं, वक्त ने सभी को बांटे हैं। थोड़ी धूप है सबका हिस्सा, थोड़ा गम है सबका किस्सा। आंख तेरी बेकार ही नम है, हर पल एक नया मौसम है। आंख तेरी बेकार ही नम है, हर पल एक नया मौसम है। क्यों तो ऐसे पल खोता है, क्यों तू ऐसे पल खोता है, दिल आखिर तू क्यों रोता है, दिल आखिर तू क्यों रोता है, दुनिया में यूं ही होता है। दोस्तों, उतार चढ़ाव सबकी लाइफ में होती है। यहाँ कोई हमेशा खुश या हमेशा गम में नहीं रहता। ये बदलाव का होना लाजमी है। हमें इस बदलाव के लिए अपने आप को हमेशा तैयार रखना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ का एक मुकर्रर वक्त होता है। किसी का आना, किसी का जाना, यही तो हर बार होता है। इसी का नाम ज़िंदगी जीना, दुखों से लड़ना, सीखना और बीत जाना एक नए कल के लिए। So that's it for today's video. आशा है कि आपको मेरी वीडियो से कुछ तो प्रेरणा मिली। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पूरे जज्बे के साथ, एक नई उम्मीद के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजारिए। अल्लाह हाफिज़।